Hello friends, civil engineers के लिए बहुत ही अच्छी जॉब नोटिफिकेशन आ रही है, गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन आ रही है, एक पीएसयू से आ रही है जिसका नाम है BBJ CONSTRUCTION COMPANY LTD। एक बहुत ही अच्छी पीएसयू है, ऐसी पीएसयू से वैकेंसी बहुत ही कम देखने को मिलती है। यहाँ पे डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू हो रहा है, किसी तरह का एग्ज़ाम नहीं रखा गया है, ना कोई फीस है। ASSISTANT ENGG की पोस्ट है, सिविल और मैकेनिकल हर कोई अप्लाई कर सकता है। Diploma, BE, B tech, AMIE कुछ भी अगर आपने किया हो तो आप एलिजिबल हो। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, अप्लाई कैसे करना, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, इंटरव्यू की डेट्स क्या है, कहाँ इंटरव्यू है, कैसा इंटरव्यू होने वाला है, क्या-क्या लेके जाना है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, प्रोसीजर क्या है, सबके बारे में बात करेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है A D Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination, a complete solution to every civil engineer. हम रोज़ सुबह 10 बजे अपने प्राइवेट जॉब अपडेट और रोज़ शाम को 5 बजे गवर्नमेंट जॉब अपडेट लाते हैं। तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली हमारी सारी जॉब नोटिफिकेशन मिल जाए। और इसके साथ साथ आप हमें TELEGRAM पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, ये हमारी आज की दूसरी वीडियो है। आज की पहली वीडियो मैं डाल चुका हूँ जो कि एक एमएनसी से आ रही है, जो कि है I R Glass, Indian Register of Shipping की तरफ से। बहुत ही अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो इसके बाद आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आप, आपसे प्रॉमिस किया था, आज शाम के 9 बजे हमारा जो एमसीक्यू का बैच है, 100 एमसीक्यू का बैच, वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर कल हमने उसकी स्ट्रैटेजी डिस्कस ऑलरेडी कर ली है, अगर आपने वो नहीं देखा है वीडियो तो वो आप देख सकते हैं, उसका लिंक ऑलरेडी मैं ग्रुप में डाल चुका हूँ और वो हमारी सुबह की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, जाके वीडियो देख लीजिए। अगर आप NLCIL या फिर UPPSC-AE या फिर राजस्थान जेई की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये एक तरह का क्रैश कोर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हम पूरा ही करियर फोकस्ड, एग्जाम फोकस्ड होके चलेंगे इस वीडियो, इस बैच से रिलेटेड, तो हर कोई इसमें आ सकता है। ये रोज़ रात को 9 बजे हमारा चलेगा। आज इसकी पहली क्लास होने वाली है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं आज की जॉब recruitment के बारे में। ये आ रही है बेसिकली एक पीएसयू की तरफ से, जिसका नाम है the Brathwaite Burn and Jessop Construction Company Limited। इसमें आपकी जॉब लोकेशन कोलकाता रहने वाली है। यहाँ पे से बहुत ही अच्छी जॉब वैकेंसी आ रही है, बहुत ही रेयर वैकेंसी है, अम, बहुत मुश्किल से ये वैकेंसी मिली है मुझे। अ, ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, एज you can see. इसका कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, ना कोई इसका फीस रखी गई है, डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू है, कोई अप्रेंटिस नहीं है, ASSISTANT ENGG की पोस्ट है। एक्सपीरियंस माना जाएगा, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस माना जाएगा।
पहले मेन चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ कि ये आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल बेस है, इसमें आपका एक साल का कॉन्ट्रैक्ट रहेगा और उसे आने वाले टाइम के लिए बढ़ा दिया जाएगा। ये मैं नहीं, खुद कंपनी बोल रही है। देखिए लिखा है साफ साफ, contractor contract basis initially for period of 1 year, extendable as per the requirement of the company। तो इसमें आपको एक्सटेंड भी कर दिया जाएगा। अब ये जो आपकी पीएसयू है ये department of heavy industry, ministry of heavy industries and public enterprises के अंडर आती है। ऑथेंटिक पीएसयू है, असली पीएसयू है। इसमें आपकी जॉब लोकेशन कोलकाता रहने वाली है और आपका इंटरव्यू भी कोलकाता में ही रहेगा। पोस्ट की बात कर लेते हैं तो इसमें जो पोस्ट है वो है ASSISTANT ENGG CIVIL और मैकेनिकल, दोनों के लिए पोस्ट है। नंबर ऑफ पोस्ट 6 है। सैलरी इसमें आपको 25,000 per month plus perks and benefits as per the company आपको मिल जाएंगे। क्वालिफिकेशंस में diploma in civil engineering या फिर diploma in mechanical engineering, BE B Tech in civil engineering slash mechanical engineering, AMIE civil engineering या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, हर कोई अप्लाई कर सकता है। तो बेसिकली इसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है। एक्सपीरियंस मांग लिया गया है, गया है ऑफकोर्स 2 साल का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, minimum 2 years of experience in the field of construction and construction of steel and concrete bridges, industrial residential building. तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर, ब्रिजेस या फिर आपको स्टील स्ट्रक्चर में एक्सपीरियंस है तो आप इसमें जा सकते हो। एज लिमिट 20 इयर्स रखी गई है, एज एज ऑन 31 अक्टूबर 2020। अब इसमें जो आपकी जॉब का, जॉब लोकेशन का जो वेन्यू होगा वो डायरेक्ट मैंने आपको बताया वॉक इन इंटरव्यू है। टाइम और डेट की डिस्कस थोड़ा कर लेते हैं। तो इस ये आपका इंटरव्यू 18/11/2020 यानी कि eighteenth of, eighteenth of November 2020 को रखा गया है। यानी कि बेसिकली अभी एक हफ्ता है, आप लोग आराम से अपना ट्रांसपोर्ट अरेंज कर सकते हो, या फिर अगर कोलकाता के लोकल हो तो आपको इसमें ज़रूर जाना चाहिए। टाइमिंग की बात कर लें तो इसमें आपको कुछ भी अपना पहले से नहीं भेजना है, डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू में आपको चले जाना है। टाइमिंग इसका सुबह 10:30 से दोपहर के 2 बजे तक रहने वाला है, हमें साफ-साफ दे दिया गया है। लोकेशन की बात कर लें तो at Broadway hotel 27A Ganesh Chandra avenue near Chandni Chowk metro station, Kolkata, West Bengal. तो बेसिकली कोलकाता में आपका वॉक इन इंटरव्यू है। अगर आप किसी और स्टेट से बिलोंग करते हो ऑफ कोर्स जा सकते हो, ऑल ओवर इंडिया इसमें अप्लाई कर सकते हैं, एज सच कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। कोलकाता के हो तब तो अप्लाई करो ही करो, लेकिन सिलेक्शन ऑल ओवर इंडिया के बेसिस पे होगा। अगर आप टैलेंटेड हो, काबिल हो, तभी आपको लिया जाएगा। लोकेशन का ऐसा कोई झंझट नहीं है। ऑल ओवर इंडिया पीएसयू है, सेंट्रल पीएसयू है, तो पूरा जस्टिफाई इसमें सिलेक्शन होना है। लोकल को प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, जैसा जो इंटरव्यू होता है वैसा ही होना है। अब अगर थोड़ा हम बात कर लें एक चीज़ इसमें साफ साफ बता दी गई है कि इसका एक फॉर्म है, अभी मैं आपको दिखा दूंगा, आपको उसको भर के लेके जाना है और उसके साथ साथ अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका education qualification, experience certificate, pay slip, age proof, caste certificate अगर है तो कैटेगरी, वर्क एक्सपीरियंस, एनओसी अगर किसी पीएसयू में काम कर रहे हो, वो सब लेके जानी है ओरिजिनल, और एक उसकी फोटोकॉपी, फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड रहेगी। तो बेसिकली आपका एक सेट हो गया ओरिजिनल, एक सेट हो गया आपकी फोटोकॉपी, फोटोकॉपी को सेल्फ अटेस्टेड कर लीजिएगा, ये हमें साफ साफ बता दिया गया। उसके साथ साथ पासपोर्ट साइज फोटो, अ, फोटोग्राफ भी लेके जानी है। अब अगर हम थोड़ी और टर्म्स एंड कंडीशंस की बात कर लें तो ये सब तो नॉर्मल ही टर्म्स एंड कंडीशंस है। खैर, बाकी अगर आपको इंटरव्यू अटेंड करने का कोई भी टी ए डी ए नहीं मिलेगा, आपको अपने ही पैसे से, अपने ही कन्वेंस से इंटरव्यू अटेंड करने के लिए जाना पड़ेगा। और उसी के साथ साथ सैनिटाइज़र, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का आपका आपको ध्यान रखना है। कोविड का आपको चल रहा है आजकल सिनेरियो कैसा है। अब अगर हम इसकी बात करें तो एक छोटी सी इन्होंने जानकारी, अ, चीज़ यहाँ पे बताई है कि अगर आप इसका इंटरव्यू सच में अटेंड करने आ रहे हो, अगर आप सीरियसली इंटरेस्टेड हो इस जॉब इंटरव्यू के लिए, तो आपको अपना एक मेल भेजना पड़ेगा इस कंपनी के एचआर को, एचआर, एचआरएम डिपार्टमेंट में कि हाँ मैं ये आपका वॉक इन इंटरव्यू अटेंड करने आ रहा हूँ। आपको प्रायर नोटिस देनी पड़ेगी। कब तक देनी है तो ये आपको 16 तारीख से पहले दे देनी है, शाम के 5 बजे से पहले दे देनी है। तो 16/11/2020 तक आपको एक मेल करना है। अब मेल में लिखना क्या है बेसिकली, तो आपका जो मेल जाएगा वो इस मेल, मेल आईडी पे जाएगा, ए भट्टाचारी at the rate B B J const dot com. तो इसमें आपको अपनी मेल आईडी भेजनी है। इसमें आपको अपना क्या-क्या लिखना है, तो इसमें आपको अपना फुल नेम और डेट ऑफ बर्थ लिखना है बस। इसके अलावा ना कोई सीवी भेजनी है, ना कोई डॉक्यूमेंट भेजने हैं, ना कोई मार्कशीट आपको भेजनी है। इसमें साफ-साफ लिख दिया गया है, नो डॉक्यूमेंट और certificate slash marksheet etcetera need to be sent with this email. The company shall not be bound to entertain on the day of walk-in interview those candidates whose from whose end such confirmation via email hasn't received. तो अगर आपने अपना बेसिकली आपको इसमें कोई फॉर्म नहीं है, आपको बस एक ईमेल भेजना है इस कंपनी के एचआर को, जो भी मैंने आपको आपको मेल बताया है आप अपने हिसाब से पढ़ सकते हो।
ठीक है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ऑफ कोर्स। आपको बस एक मेल भेजना है कि हाँ मैं इंटरव्यू अटेंड करने आ रहा हूँ, मेरा नाम ये है, मेरी एज ये है, फला फला जो भी है आपका नाम और एज, मैं इंटरव्यू अटेंड करने आ रहा हूँ। अगर आप मेल नहीं भेजोगे तो आपको इंटरव्यू देने नहीं दिया जाएगा, साफ साफ लिख दिया गया है। इस बात का थोड़ा आपको ध्यान रखना है। अब थोड़ा और देख लेते हैं, तो ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ऐसा कुछ रूल नहीं है। इसमें आपको पूरा भरना है। Date of walk in interview, जो भी आपकी डेट है, यानी कि 18 तारीख को, जो भी आपका नाम है बोल्ड, बोल्ड लेटर्स में, यानी कि क्या कैपिटल लेटर्स में, फादर्स नेम, डीओबी जो भी है, एज जो भी है, कैटेगरी जो भी है, और फिर अगर आप ई डब्ल्यू एस में हैं, हाँ या ना, येस और नो, फिजिकली हैंडीकैप है, येस और नो, नेशनैलिटी इंडियन आपको लिखनी है, सिर्फ इंडियंस वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, घर का एड्रेस, आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो भी घर का एड्रेस ही होगा, ठीक है। क्वालिफिकेशंस जो भी हैं आपकी, starting from highest to lower, यानी कि सबसे पहले आपका सबसे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, यानी अगर बीटेक हो तो बीटेक, उसके बाद डिप्लोमा अगर डिप्लोमा हो तो, नहीं हो तो डायरेक्ट उसके बाद ट्वेल्थ क्लास, उसके बाद हाई स्कूल, जैसा चलता रहता है, हाईएस्ट टू लोएस्ट जाना है। उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस का आपको यहाँ मेंशन करना है। मोस्ट रिसेंट वर्क सबसे पहले जाएगा, यानी कि प्रेजेंट ऑर्गेनाइजेशन में जिसमें अभी, अभी आप काम कर रहे हो, उसका यहाँ पे आपको नेम ऑफ द और ऑर्गेनाइजेशन लिखना है, डेजिग्नेशन इसमें आपकी जो भी है, कब से काम कर रहे हो, अगर अभी भी सर्विस में हो, अभी भी जॉब कर रहे हो तो यहाँ पे प्रेजेंट लिख देना, फ्रॉम जिस डेट से ज्वाइनिंग हुई आप प्रेजेंट लिख देना। Nature of job and task, जो भी आपका नेचर है, um, क्वालिटी में हो, एग्जीक्यूशन में हो, साइट सुपरवाइजिंग में हो, जिसमें भी हो लिख देना। और फिर रीज़न ऑफ क्विटिंग, अगर ऑलरेडी जॉब कर रहे हो तो ये ऑप्शन ब्लैंक छोड़ देना। फिर इससे पहले भी जहाँ पे आपने काम किया उसकी सब डिटेल्स यहाँ पे भर दीजिएगा और ये फॉर्म लेके जाइएगा। इसको टाइप नहीं करवाना है, प्रिंट करवा के पेन से भर के लेके जाना है, इस बात का ध्यान रखना है। अगर ये पेज कम पड़ जाता है तो इसमें आप एक अलग से अपना पेज भी लगा सकते हो अपने अकॉर्डिंग, उसमें आप अपनी डिटेल्ड एक्सपीरियंस लिख सकते हो जो भी आपका, जो भी आपने अभी प्रेजेंट में काम किया है ब्रिज प्रोजेक्ट में या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में, जैसे भी इनकी रिक्वायरमेंट है। और यहाँ पे आपको अपना साइन कर देना है और ये पूरे डॉक्यूमेंट्स लेके आपको चला जाना है इनके वेन्यू पे। अगर आप सेलेक्ट होते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, सैलरी वैलरी बन जाएगी। काफ़ी अच्छी सैलरी दे रहे हैं, काफ़ी अच्छी पोस्ट है। I think हर किसी को अप्लाई करना चाहिए जिनके पास प्रॉपर एक्सपीरियंस है या फिर जो जो एलिजिबल हैं या फिर कोलकाता के पास रहते हैं।
कोलकाता वालों को तो अप्लाई करना ही करना चाहिए, उसके आसपास के जितने भी एरिया वहाँ को अप्लाई करना चाहिए। अगर आप दिल्ली वैली से आ रहे हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो, एक हफ्ता है, अच्छा खासा अपना टिकट आप अरेंज कर सकते हो। एज सच कुछ कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बस ये है कि रहना खाना आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा, वो थोड़ा महंगा पड़ सकता है एज सच। उसके अलावा जॉब बहुत अच्छी है, आपको इसमें ज़रूर जाना चाहिए, बहुत ही अच्छा मौका है। Walk in interview present time में ऐसी कंपनियों से आना बहुत मुश्किल है, जैसा पता ही आपको पता होगा कि रिसेशन चल रहा है, नौकरी की कितनी बुरी हालत है। तो अगर ऐसी कंपनी से कोई अगर पीएसयू से अच्छा मौका आ रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसमें जाना चाहिए। बाकी आज के लिए अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मुझे कमेंट में बता ज़रूर दीजिएगा कि आप इसमें जा रहे हो या नहीं जा रहे हो, इस बार थोड़ा ध्यान रखिएगा। सो आज के लिए अभी के लिए इतना ही। Thank you and God bless all of you.